तो हे गाइस, चलिए शुरू करते हैं quick revision of network simplification techniques. ये एक रिवीजन वीडियो है तो इसमें हम थ्योरी के बारे में नहीं बल्कि की पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे। हमें पता है नेटवर्क सीरीज़ होता है या तो पैरेलल होता है। अब जो सीरीज़ होता है उसमें भी पॉसिबिलिटीज़ होती है, या तो हो सकता है वो आर हो, सी हो और एल हो, आर एल सी कुछ भी हो सकता है। सेम इसमें भी यही होता है, आर एल एन सी कुछ भी हो सकता है, इंडिविजुअल आर हो, इंडिविजुअल एल हो, इंडिविजुअल सी हो, या फिर तीनों के कॉम्बिनेशन भी हो सकते हैं। सीरीज़ जब भी आप नेटवर्क को सीरीज़ में सिंप्लीफाई करेंगे ना, तो उसमें आज में आपको ध्यान रखना है कि वोल्टेज हमेशा डिवाइड होता है, मतलब वोल्टेज की वैल्यूज़ अलग अलग होती है, करंट सेम होता है through out the circuit. But अगर पैरेलल सर्किट की बात करेंगे तो हमेशा करंट डिवीजन होगा, यानी करंट डिवाइड डिवाइड होगा और वोल्टेज सेम होगा। तो इन बातों का आपको ध्यान रखना है। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चंस के थ्रू जो आपको हेल्प करेगा। तो यहाँ पर आपको एक पहला सर्किट दे रखा है सीरीज़ के बारे में। सीरीज़ में मैं बताऊंगा, मान लीजिए यहाँ पर आपको दो रजिस्टेंस दे रखे हैं। यहाँ पर मैंने तो रजिस्टेंस को वैल्यू को कंसिडर किया, आप चाहे तो जेड वन और जेड टू के इंपिडेंस के फॉर्मेट में भी कर सकते हैं, आपको सेम वैल्यू मिलेगी। मान लीजिए एक वी वोल्ट की बैटरी है जो आई करंट प्रोड्यूस करती है। तो आप ध्यान रखना, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि करंट सेम होता है, करंट सेम होने का मतलब ये होगा ये जो आई करंट है ये इस पूरे नेटवर्क में सेम ही रहेगा। क्या डिफरेंट होगा वो है वोल्टेज। क्यों? क्योंकि सीरीज़ में। तो अगर ये भी वोल्टेज है, टोटल वोल्टेज वी है, तो अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो ये होगा V voltage, V one voltage और ये हो जाएगा वी टू वोल्टेज। आपको बस इन्हीं दो बातों का ध्यान रखना है। अब इसकी वैल्यू कैसे फाइंड की जाएगी, तो हमेशा ध्यान रखना वोल्टेज डिवीजन में जो जिस इंपिडेंस या फिर जिस रेजिस्टेंस की वैल्यू के अराउंड आपको वैल्यू फाइंड करनी है वो वैल्यू ऊपर रखेंगे अपॉन टोटल रेजिस्टेंस। जब आप इसको प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा। सेम चीज़ इसके साथ भी होगी, क्योंकि रिवीजन वीडियो है तो इसमें मैं आपको थ्योरीज नहीं बताऊंगा। जब आप इसमें करंट की इक्वेशंस को और वोल्टेज की इक्वेशन को सॉल्व करेंगे और जब आप आर वन के थ्रू करंट को फाइंड करेंगे तो आपको वी वन की वैल्यू मिल जाएगी। सेम चीज़ आपको वी टू भी इसी तरह मिल जाएगा। अब बा, अब बात करेंगे हम सेकंड टॉपिक की जो है पैरेलल में। तो जैसा कि आपके सामने एक दूसरा पैरेलल सर्किट दे रखा है, इसमें भी मैंने आर वन आर टू लिया। आप चाहते हो यहाँ पर Z one impedance, Z two impedance. Impedance आपको पता ही होगा, वो कुछ भी हो सकता है, आर एल सी और इन तीनों का कॉम्बिनेशन भी। तो मान लीजिए एक करंट सोर्स है जिसकी वैल्यू आई दे रखी है, ये आर वन है, ये आर टू है। अब देखिए इस चीज़ को समझना, जब करंट यहाँ से इस ब्रांच में जाएगा तो इस नोड से जो है करंट डिवाइड होगा, कुछ पार्ट कुछ पार्ट करंट का इधर जाएगा, कुछ पार्ट इधर जाएगा। मान लीजिए ये आई वन करंट है और ये आई टू करंट है। आई वन आई टू की वैल्यू कैसे पता करेंगे, तो आई वन आई टू की वैल्यू जब आप इस सर्किट को सॉल्व करेंगे तो जब आप आर वन के अराउंड जब आप जब आप यहाँ पर वोल्टेज निकालेंगे तो आपको करंट की equation I one and I two दोनों मिल जाएंगे। मैं आपको सॉल्व नहीं कर रहा हूँ डेरिवेशन, आपको सीधी वैल्यूज़ बता रहा हूँ। हमने वोल्टेज के टाइम पे क्या किया था, जिस वोल्टेज, जिस रेजिस्टेंस या जिस इंपिडेंस के अराउंड हमें वोल्टेज निकालना, हमें उसे न्यूमिनेटर में रखा था। तो इस केस में हम उल्टा करते हैं, हम ऑपोजिट रेजिस्टेंस को, ऐसा मान लीजिए करंट आपकी गाड़ी है, अगर आपको कहीं पे जाना है और आपके पास में दो रास्ते हैं, एक रास्ता वो है जहाँ पर बहुत ज़्यादा गड्ढे हैं और आप जाने में बहुत प्रॉब्लम है, क्राउड एरिया है, और एक एरिया वो है जो हाईवे से जुड़ा हुआ है, तो आप ऑफकोर्स हाईवे से ही जाएंगे। तो ऐसा मान लीजिए जब भी करंट की डिवीजन को रूल को फॉलो करें, ऐसा मान लीजिए अगर आर टू इन्फाइनाइट होता तो सारा करंट आर वन में से फ्लो होता, क्यों? क्योंकि ये गड्ढे वाला रास्ता है। अगर मान लीजिए ये बिल्कुल स्मूथ होता, शॉर्ट सर्किट हो जाता, तो ये हाईवे बन जाता करंट के लिए। तो ऐसा मान के आप इजीली क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। तो जब आई वन में निकालूंगा तो R two upon R one plus R two into total current I, same cheese I two is equals to R one upon I. इसी की मदद से आप इसे इजीली फाइंड कर सकते हैं। अब यहाँ पर गौर करने वाली बात है जो मैंने आपको बताया था पैरेलल सर्किट में कि वोल्टेज की वैल्यू बराबर होती है। कैसे? R one into V one, R one into I one, जब आप सॉल्व करेंगे ना तो यहाँ पर जो वोल्टेज होगा सेम वोल्टेज यहाँ होगा, क्योंकि के वी एल का वॉयलेट नहीं हो सकता, वायलेशन ऑफ के वी एल कभी भी नहीं होगा, के वी एल और के सी एल वॉयलेट कभी भी नहीं हो सकते किसी भी नेटवर्क और सर्किट में। अगर वो आपके सॉल्व करने पर आंसर ऐसी वैल्यू दे रहा है जैसे के वी एल या के सी एल का वॉयलेशन हो रहा है, तो आपने कहीं ना कहीं मिस्टेक करी है, तो आप ध्यान से उस चीज़ को फॉलो करना।